जीके के नेक्स्ट वीडियो में अब हम चलते हैं और इसमें देखते हैं कुछ Important question है, उनसे आप देखना। पहले ही कोशिश करना कि मेरे क्वेश्चन के पहले आप क्वेश्चन का आंसर लगाएँ। तो चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए लास्ट में आप देखना कि आपके टोटल कितने सही हैं और कितने गलत हैं, और कोशिश करें कि मेरे करने से पहले आप ही राइट आंसर लगाएँ। पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता, सेफ्टी ब्रेक का आविष्कार किसने किया जो लिफ्ट को क्रैश करने से रोकते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एलिजा ओटिस। राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? एलिजा ओटिस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता ईगल का वैज्ञानिक नाम क्या है? ईगल का वैज्ञानिक नाम आपको बताना कि ईगल का वैज्ञानिक नाम क्या है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए, अकीला क्राइटिस। तो राइट ऑप्शन is a. कौन सा बोलेंगे? अकीला क्राइटिस। राइट ऑप्शन इसका हो जाएगा ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता निम्नलिखित में से किस समूह के पोषक तत्वों की कमी से त्वचा प्रभावित होती है? त्वचा पे इफेक्ट पड़ेगा वो आपको बताना। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा राइबोफ्लोविन, नियासिन और पायरोडॉक्सिन व पेंथाटे पेंथाटेनिक एसिड। तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number B. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और कहता एक नियमित आधार पर प्रोगेटिव्स का उपयोग करने से स्वास्थ्य के लिए हानिकारक निम्नलिखित में किसकी कमी के कारण होता है? तो इसका राइट ऑप्शन देखें खुद से पहले क्या हो जाएगा, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता कैंसर एक जानलेवा बीमारी है क्योंकि इसमें, आप देखें क्या आंसर हो सकता है, क्योंकि इसमें तो राइट ऑप्शन हो जाएगा जैविक अंग नष्ट हो जाते हैं, तो ऑर्गेनिक ऑर्गन जो होते हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी। देखिए सारे क्वेश्चन अच्छे हैं, आप इनको अगर याद है अच्छी बात है, नहीं है तो आप अपनी कॉपी में नोट करें, उनको याद करें, ये अच्छे क्वेश्चन है सारे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता जो रोग गृह मक्खी द्वारा नहीं फैलता वह है, तो आपको वो देखना, तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? बी। राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका पेचिस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता चार्ल्स डार्विन की पुस्तक the species of the sorry the origin of the species कब प्रकाशित हुई? देखिए अच्छा क्वेश्चन है, ज़्यादातर तो एग्जाम में ही ऐसे पूछा जाता है द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज किसकी पुस्तक है, चार्ल्स डार्विन की, या उल्टा करके चार्ल्स डार्विन की निम्न में से पुस्तक बताएँ। लेकिन इसका आपसे यहाँ पे ईयर पूछा तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा वन एट फाइव नाइन में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और बढ़ते हैं। क्या कहता देखें, कह रहा क्रेमिक व मिट्टी के बर्तनों या कांच के उद्योग में श्रमिकों का सामना किया जाने लेने तो उनके व्यवसायिक खतरों में से एक है। तो वो आपसे ऐसे पूछ रहा है कि अगर जो इसके जैसे काम करते हैं जो मजदूर होते हैं मिट्टी के बर्तनों का या कांच के उद्योगों के जो श्रमिक होते हैं, तो वो किस चीज़ की बीमारी है उससे ग्रसित हो सकते हैं। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सिलिकोसिस। तो राइट ऑप्शन is silicosis हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता what is the scientific name of apple. तो आपसे पूछता कि वैज्ञा सेब का वैज्ञानिक नाम क्या है। देखो आम का मैंने आपको पहले ही बताया था मैग्नीफेरा इंडिका, तो इसमें आपसे पूछ रहा है सेब का वैज्ञानिक नाम क्या होगा, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा A Malus domestica. Right option is A Malus domestica.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता what is the scientific name of black buck? Black buck का वैज्ञानिक नाम क्या होगा? तो उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, right option is A, antelope svaecape. क्या होगा? एंटीलोप स्वाइकेप। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता what is the scientific name of leopard and panther? कह रहा कि या तो आप इसका तेंदुए या पैंथर एक ही बात है, का वैज्ञानिक नाम आपसे पूछ रहा है, तो उसका राइट ऑप्शन देखें क्या हो जाएगा, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा पैंथ्रा पर्डस। ऑप्शन का कौन सा हो जाएगा? सी, पैंथ्रा पर्डस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता गेंडे का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो गेंडे का वैज्ञानिक नाम आप लगाएंगे ऑप्शन नंबर ए, गेंडा इक्सिंगा। क्या नाम है? गेंडा इक्सिंगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता अरेबियन ऊंट का वैज्ञानिक नाम क्या है? अरेबियन ऊंट का वैज्ञानिक नाम आपको देखना कि वैज्ञानिक नाम क्या है इसका, तो राइट ऑप्शन इसका हो जाएगा कैलेमस डोमेट्रीज। तो ये तो कैमल से याद हो जाएगा आपको, कैमेलस डोमेट्रीज। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता है समुद्र और महासागरों की गहराई को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा फैदोमीटर का। राइट ऑप्शन इज फैदोमीटर. ये पितामह नहीं, फैदोमीटर इसका जो यूनिट होता नोटिकल मील या मील होता। तो समुद्र महासागरों की गहराई मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाएगा? तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका फैदोमीटर। देखिए आप लास्ट में देखना आपके टोटल कितने सही हैं और कितने गलत हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता name is device used to measure the sharpness sharpness of the electric current. विद्युत प्रवाह की तीक्ष्णता को मापने के लिए निम्नलिखित में से एक प्रयुक्त नाम है, आपको उसका नाम बताना। तो उसका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। कौन सा हो जाएगा? सी, गैल्वेनोमीटर इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता the equipment through which is the substance be can into the small pieces. वह उपकरण जिसके माध्यम से किसी भी पदार्थ को छोटे छोटे टुकड़ों में काटा जा सकता है, तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Microtome. Right option is B, microtome हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस उपकरण के माध्यम से दो प्रकाश के स्रोतों की रोशनी व तीव्रता की मतलब तीव्रता की तुलना की जाती है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा C, photometer. Right option is C, photometer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता हृदय और फेफड़ों को कंपन सुनने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी, स्टेथोस्कोप। जो डॉक्टर नहीं होता, डॉक्टर यूज करता, जो कान में होता आला बोलते हैं उसको, तो स्टेथोस्कोप हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। गर्मी विकिरण को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? जो गर्मी की विकिरण होती है, रेडिएशन होती है, तो उसको मापने के लिए आपसे पूछ रहा कि किसका प्रयोग किया जाता है। देखो आप अपने हिसाब से क्या आंसर हो सकता है इसका, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, क्या बोल देंगे? बोलोमीटर। कौन सा हो जाएगा? बोलोमीटर।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कह रहा which is the used measure of atmosphere pressure, कह रहा वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए कौन से यंत्र का प्रयोग किया जाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम में ये पूछा हुआ आपको याद होगा। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा डी, बैरोमीटर। राइट आंसर इसका बैरोमीटर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कह रहा which is used to compare intensity of colour, कह रहा रंगों की तीव्रता मापने के लिए किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका ए, क्या हो जाएगा, कलर मीटर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता निम्नलिखित में से, निम्नलिखित शब्दों में से मापने के साथ उपकरणों के साथ जुड़ा वर्ड है। कह रहा कि किसी चीज़ को मापने के लिए किस चीज़ का सेंसिटिव और डंपिंग हो जाएगा, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए और बी बोथ के लिए हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता which does niacin deficiency cause, वो आपसे कह रहा है नियासिन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा D, pellagra. Right option is D, pellagra. चलते हैं next, what are the affected of vitamin B six if deficiency, vitamin B six की कमी से होने वाला रोग। अच्छा क्वेश्चन है, विटामिन बी सिक्स की कमी से होने वाला रोग बहुत बार एग्जाम में रिपीट हो रखा है, तो आप इसका राइट ऑप्शन कौन सा लगाएंगे, कुछ प्रकार के एक्जिमा। राइट ऑप्शन इज कुछ प्रकार के एक्जिमा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए अच्छा क्वेश्चन है ये भी, ऐसी स्थिति को क्या कहा जाता है जिसमें शरीर के पोषक तत्वों का उचित हिस्सा नहीं मिल पाता, या तो भुखमरी से या खराब अवशोषण के परिणाम स्वरूप होता है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, देखें खुद से, तो आंसर बोलेंगे कुपोषण। कहते हैं ना शरीर को जो न्यूट्रिशन की जरूरत है और वो ना मिले तो शरीर को क्या हो जाता है, कुपोषण हो जाता है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कौन सा, बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और ये कहता है निम्न में से कौन डाउन सिंड्रोम के बारे में सही नहीं है। देखिए डाउन सिंड्रोम के बारे में आपको बताना कि डाउन सिंड्रोम के कारण क्या नहीं होता। देखो ये अनुवांशिक एक बीमारी है, तो देखिए इसमें आपसे पूछ रहा तो ये एक अनुवांशिक विकार है, ये तो ठीक है कि ये जेनेटिक प्रॉब्लम है। इससे लास्ट वाला ऑप्शन देखें, कह रहा प्रयास करने से खुले मुंह के जीभ फट जाती है, बिल्कुल ठीक है, जीभ में इसमें इफेक्ट होने लगता है डाउन सिंड्रोम में। और प्रयत्नशील व्यक्ति की मंदता, ये भी ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा प्रयत्नशील व्यक्ति में उम्र बढ़ने की जल्दी होती है, ये इसमें गलत कह रहा है। तो ऑप्शन नंबर इसका कौन सा हो जाएगा, बी। ये एक हमारा अनुवांशिक वो है, अनुवांशिक से रिलेटेड, तो उससे पूछ लेता, तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, इसका राइट ऑप्शन इज बी हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या था कि this anti mineral drug quinine for the plant, तो कह रहा है मलेरिया रोधी दवा या कुनैन किस पौधे से बनाई जाती है, तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, मलेरिया के लिए कौन से पौधे की जरूरत होती है, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, कुनैन पौधे की जरूरत होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उच्च रक्तचाप वह शब्द है जिसके लिए प्रयोग किया जाता है, तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, रक्तचाप में किसके लिए, वृद्धि के लिए, तो राइट ऑप्शन इज डी. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यदि आंख का लेंस अपारदर्शी हो जाता है तो रोग कहलाता है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कैटरेक्ट। कौन सा कहलाता है, मोतियाबिंद। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हो रखा है, इसका ध्यान रखें कि जब आंख का लेंस कैसा हो जाता, अपारदर्शी या ओपैक हो जाता, तो कौन सा रोग हो जाता, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा मोतियाबिंद।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता है निम्न में से किस बाहरी धातु की विस्तृतता को लेकर लीवर सिरोसिस हो जाता है या the toxicity of the which of following heavy metals leads to liver cirrhosis. तो देखें इसका राइट आंसर क्या होगा, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, कॉपर हो जाएगा। अब आप टोटल करके देखें आपके टोटल कितने सही और कितने गलत बैठे हैं, और जो आपके गलत हुए हैं तो आप उनको अपनी कॉपी में नोट डाउन करके याद करें।